वन एक्सरसाइज 4.1 का क्वेश्चन नंबर टू का फ़र्स्ट पार्ट है। इसमें कह रहा है जो represent the following situation in the form of quadratic equation मतलब इसे हमें सिर्फ़ क्वाड्रेटिक इक्वेशन के फॉर्म में इसे चेंज करना है। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन का फॉर्म का मतलब क्या हो गया? ये a x square plus b x plus c equal to zero यही फॉर्म होता है इसका जनरल फॉर्म तो इस फॉर्म में बस हमें इसको सॉल्व करना मतलब इस फॉर्म में करके हमें छोड़ देना है सॉल्व नहीं करना है, ठीक है? तो देखो अभी मैं सवाल को रीड करता हूँ और फिर मैं इसे एक्सप्लेन भी करता हूँ। इसमें कह रहा है जो the area of a rectangular plot एक कोई रेक्टेंगुलर प्लॉट है है ना, यहाँ से आंसर लिखता हूँ मैं, एक कोई रेक्टेंगल प्लॉट है, ठीक है? तो इसका एरिया तो एरिया का फॉर्मूला क्या आता है इसका? एरिया होता है एल इंटू बी ये एल होता है और ये बी होता है, ठीक है? तो कह रहा है जो the area of a rectangular plot is 528 metre square ठीक है? यहाँ तक अभी पढ़ो पहले। उसके बाद क्या कह रहा है? The length of the plot is one more than twice its breadth ठीक है? मतलब इसका जो लेंथ है, इसके ब्रेथ से एक ज़्यादा और दो गुना है, ठीक है? तो अभी आप थोड़ा सा सोचो, आप देखो स्टेप बाय स्टेप पढ़ो, आपको इजीली समझ में आएगा। बस इसमें एक्सप्रेशन बनाना ही थोड़ा सा हार्ड होता है, सॉल्व करना तो बहुत ईजी होता है, बस इसका एक्सप्रेशन बनाना होता है। तो आप ध्यान से समझो, इसमें कह रहा है जी इसका जो लेंथ है, इसका जो लेंथ है वो इसके ब्रेथ से एक ज़्यादा और दो गुना है। मतलब इसका जो लेंथ होगा वो ब्रेथ से दो गुना है और एक ज़्यादा है, ठीक है। तो आपको अगर आप, अगर आप इसमें लेंथ को लेट करोगे तो फिर आपका फिर एक्सप्रेशन नहीं बनेगा। तो आप क्या कर सकते हो, इसमें ब्रेथ को लेट कर सकते हो। सबसे पहले मैंने लिख दिया है जो let the breadth of rectangular plot plot be x, ठीक है। मीटर में लेना है क्योंकि यहाँ पर मीटर में है और आंसर में भी दे रखा है जो मीटर में लेना है आपको, ठीक है, इतना मीटर, ठीक है। ये आपका इधर का पार्ट था ना, हम्म, एक्स मीटर मैंने इसे लेट कर लिया, ठीक है। तो <clears throat> अब क्या होगा, देखो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या हो जाएगा, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन इसका जो ब्रेड ब्रेड तो हमने क्या मान लिया है, ब्रेड तो हमारा एक्स हो गया, ठीक है, एक्स मीटर हो गया। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन इसका लेंथ क्या हो जाएगा, देखो लेंथ कह रहा है जो one more than twice of breadth, देखो इसमें कह रहा है जो is one more than twice, twice का मतलब दो गुना, इसका जो लेंथ है उसके ब्रेथ से एक ज्यादा और दो गुना है, तो एक ज्यादा वन प्लस हो जाएगा और दो गुना यानी कि टू एक्स हो जाएगा, ठीक है। आई होप आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आएगा। मैं आपको फिर से बताता हूं। इसमें कह रहा है जो the length of the plot is one more than the length of the plot, length मैंने मान लिया क्या वन मोर देन, तो one plus twice its breadth, तो ट्वाइस यानी कि दो गुना, दो गुना है इसके ब्रेड्थ का, तो ब्रेड्थ इसका एक्स है तो टू एक्स हो गया, ठीक है। तो अभी हमारे पास देखो लेंथ, लेंथ भी मिल गया और ब्रेड्थ भी मिल गया। तो इसका एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, एरिया क्या, क्या होता है, area of rectangle, रेक्टेंगल क्या होता है आपको पता है, क्या होता है, लेंथ इनटू ब्रेड्थ होता है। तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल आपका गिवन है, यहाँ देखो क्वेश्चन में 528 मीटर स्क्वायर है, ठीक है। तो यहाँ पर 528 मीटर स्क्वायर आ गया आपका एरिया, है ना। और उसके बाद लेंथ क्या है आपका, लेंथ है वन प्लस टू एक्स, ठीक है। और ब्रेड्थ क्या है इसका, एक्स है, हो गया। अब इसको क्या करना है, हमें बस सॉल्व कर देना है, ठीक है। तो मैं इसको अभी क्या करूंगा, सॉल्व कर देता हूं। तो ये अभी ये 528 इधर रहने दो, इक्वल टू, ये तो सॉल्व होगा नहीं। अब देखो ये एक्स एक बार इसको होगा, एक बार इससे होगा, है ना, डिस्ट्रीब्यूशन प्रॉपर्टी है, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। तो एक्स को 1 से करोगे तो ये एक्स हो जाएगा, प्लस टू एक्स को एक्स करोगे तो ये आ जाएगा टू एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब देखो हमारा वैसे एक्सप्रेशन होता क्या है, A x square plus B x plus C, तो मतलब ये वाला टर्म को हमें इधर करना पड़ेगा। तो मैं इसको ये टोटल उठा के इधर कर देता हूँ, इस टोटल को उठा के इधर कर सकता हूँ, ऐसा हम कर सकते हैं, इसमें कोई साइन वाइन चेंज नहीं होगा। अगर मैं किसी एक को करता इधर या इधर शिफ्ट करता तब साइन चेंज होता, साइन चेंज होता। तो मैं क्या करता हूँ, इसको टोटल लिख देता हूँ। तो x plus two x square equal to five twenty eight, मैंने बस शिफ्ट कर दिया, इस टोटल को इधर कर दिया, इस टोटल को इधर कर दिया, तो इसमें कोई साइन चेंज नहीं होगा। अगर मैं किसी एक को करता तब साइन चेंज होता, ठीक है। अब देखो अगला टर्म इसका क्या हो जाएगा, अगला टर्म इसका हो जाएगा आ, ये ये पहले टू एक्स स्क्वायर को मैं रीअरेंज कर लेता हूँ, टू एक्स स्क्वायर और प्लस एक्स, ठीक है। टू एक्स स्क्वायर प्लस पहले इसको लिख दिया क्योंकि x square plus b x होता है तो मैंने लिख दिया। अब देखो 528 को मुझे इधर शिफ्ट करना पड़ेगा क्योंकि इसके इक्वल में जीरो लाना है मुझे, तो ये माइनस आ जाएगा 528 इक्वल टू जीरो, इधर जीरो शिफ्ट हो गया। और गाइज यही हो गया आपका क्वाड्रेटिक इक्वेशन का form, x square plus b x plus c के फॉर्म में आ गया। ये हो गया हमारा आंसर। तो गाइज अगर मैंने आपको introduction के वीडियो में इसको सॉल्व कैसे करेंगे, थ्री मेथड्स मैंने आपको बता रखा है। अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हो तो आप इस सवाल को सॉल्व कर लेना तीनों में से किसी भी मेथड से। इसमें वैसे सॉल्व हमें नहीं करने हैं, ठीक है। इसके, इसमें सवाल में कह रहा है जो लंबाई और चौड़ाई मतलब लेंथ और ब्रेथ आपको फाइंड करने हैं, लेकिन बात यह है जो इसमें 4.1 में आपको कोई भी रूल नहीं बताया गया है एनसीईआरटी की बुक में, तो इसीलिए इसमें हमें क्या करना, बस एक्सप्रेशन तक करके छोड़ देना है। अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हो तो इसको आप सॉल्व कर लेना खुद से, ठीक है। तीन मेथड मैंने बता रखा है introduction वाले वीडियो में, तो introduction का वीडियो आप जरूर देखना और तीनों मेथड्स में जो भी मेथड आपको ईजी लगे उस मेथड से आप इसको सॉल्व कर लेना। तो मैं इसका अभी नेक्स्ट पार्ट बताता हूँ। तो इसका सेकेंड पार्ट है, कह रहा है the product of two consecutive positive integers. तो कंजिक्यूटिव नंबर क्या होता है, कंजिक्यूटिव नंबर वो होता है जैसे मान लो यहाँ पर, अ, 2 है, पहला कंजिक्यूटिव मैंने 2 मान लिया, तो दूसरा हो जाएगा टू प्लस वन, ठीक है, तीसरा हो जाएगा two plus, sorry, two, two plus one plus one, ऐसे मतलब जो नंबर होता है पीछे वाला उसमें वन वन हम ऐड करते जाते हैं, यानी कि 2 हो गया, 3 हो गया और 4 हो गया। मतलब इस तरह के नंबर को हम कंजिक्यूटिव नंबर कहते हैं। जैसे हिंदी में हम कहते हैं क्रमागत संख्या, क्रमागत, इसका कंजिक्यूटिव पॉजिटिव क्रमागत धनात्मक घनात्मक संख्या है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले let the First consecutive number be x. अगर मैंने पहला कंजिक्यूटिव नंबर x मान लिया तो सेकंड क्या हो जाएगा, सेकंड कंजिक्यूटिव नंबर क्या हो जाएगा, x प्लस वन हो जाएगा। मैंने अभी आपको बताया जो पीछे वाला नंबर होता है उसमें हम वन प्लस करते जाएंगे तो वो आपका हो जाता है कंजिक्यूटिव नंबर, ठीक है। तो आगे का कॉन्सेप्ट क्या है, देखो अभी कह रहा है जो the product of two consecutive number, तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या हो जाएगा, प्रोडक्ट ऑफ टू, प्रोडक्ट का मतलब मल्टीप्लाई, तो एक तो पहला कंजिक्यूटिव एक्स है, है ना, और दूसरा कंजिक्यूटिव क्या है, एक्स प्लस वन है, है ना, तो दोनों का प्रोडक्ट कितना है 306, तो 306 हो गया, ठीक है। बस आप एक एक स्टेप पढ़ो क्वेश्चन का और उसको आप बनाते जाओ तो बहुत ही ईजी है, ठीक है। एक एक स्टेप आप पढ़ोगे और क्वेश्चन को, अ, समझ के अगर करके अगर आप करते हो तो बहुत इजी हो जाएगा। तो इसमें कह रहा है the product of two consecutive positive number, तो दो कंजिक्यूटिव पॉजिटिव नंबर तो हो मिल गया मेरे पास, दोनों का प्रोडक्ट मतलब मल्टीप्लाई, मैंने दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया, इज 306 है। तो अब बस अब इसको सॉल्व करना है हमें, तो हमारा एक्सप्रेशन आ जाएगा। तो एक्स को इससे करेंगे, एक बार इससे करेंगे बस, तो ये आ जाएगा x square plus x equal to 306, तो ये आ जाए आ गया x square plus x minus three zero six equal to zero, आ गया हमारा ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन के फॉर्म में, ठीक है। यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो करना क्या है गाइस, आप इसे सॉल्व करना चाहते हो तो आप कर लो, कर लो, खुद से कर लो, प्रैक्टिस हो जाएगा तीनों मेथड से। तीनों मेथड में से जो भी मेथड आपको ईजी लगे, चाहे तो, अ, द्विघात समीकरण से कर लो, या फिर आप, अ, गुणनखंड विधि से कर लो, या फिर वो, अ, स्क्वायर की विधि से कर लो, वर्ग बनाने की, कंप्लीट वर्ग जो बनाते हैं हम उस मेथड से भी आप कर सकते हो, ठीक है। तो इसका मैं थर्ड पार्ट बताता हूँ। तो इसका थर्ड पार्ट है, इसे भी आप पहले क्वेश्चन को रीड कर लो, क्वेश्चन को रीड करते करते आप इसे सॉल्व कर लो। तो, अ, जैसे एक एक स्टेप क्वेश्चन आप रीड करोगे, सॉल्व करोगे तो आपको समझ में आ जाएगा इजीली, ठीक है। तो इसमें क्या कह रहा है, जो Rohan's mother is 26 years older than him, मतलब रोहन की मम्मी जो है रोहन से 26 साल बड़ी है। यहाँ तक आप समझो, इसमें कह रहा है रोहन की मम्मी जो है रोहन से 26 साल बड़ी है। तो सबसे पहले इसमें मुझे क्या करना पड़ेगा, इसमें मुझे क्या करना पड़ेगा, लेट करना पड़ेगा। मैं रोहन की एज को क्या करूंगा, let the Rohan's age, the नहीं आएगा, let Rohan's age be x, ठीक है। मैंने एक्स मान लिया, एक्स ईयर मान लिया, ठीक है। तो मदर का एज कितना हो जाएगा, मदर्स एज क्या हो जाएगा, mother's age be x plus twenty six. देखा, आप क्या करो, बस स्टेप बाय स्टेप पढ़ो, सवाल को समझो। इसमें कह रहा है जो रोहन का जो एज है, मतलब उस रोहन की मम्मी का जो एज है, तो रो, रोहन की मम्मी का जो एज है वो रोहन से 26 साल ज़्यादा है। तो रोहन का एज मैंने एक्स मान लिया, तो रोहन की मम्मी का एक्स प्लस छब्बीस हो गया। क्लियर है, बहुत ही ईजी सा है, है ना।
रोहन्स यहाँ पर प्रेजेंट एज लगा सकते हो आप, रोहन्स प्रेजेंट एज, ठीक है, रोहन्स प्रेजेंट एज और मदर्स का प्रेजेंट एज हो गया, ठीक है। नहीं भी लगाओ कोई दिक्कत नहीं है। तो ये हो गया। अभी देखो अब क्या कह रहा है, जो अब क्वेश्चन में कह रहा है जो Rohan's mother is twenty year older than him, the product of the their age is three years from now. Three years from now मतलब ये कह रहा है जो आज से तीन साल बाद जो दोनों का एज है, थ्री इयर्स फ्रॉम नाउ का मतलब आज से तीन साल बाद जो दोनों का एज है, उन दोनों के एज का प्रोडक्ट जो है वो थ्री सिक्सटी ईयर्स है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा आफ्टर थ्री इयर्स, तो आफ्टर थ्री इयर्स रोहन का एज कितना हो जाएगा, आप खुद बताओ, रोहन एज क्या हो जाएगा, जो रोहन का एज उसमें थ्री हम ऐड कर देंगे तो एक्स प्लस थ्री हो गया, है ना, एक्स प्लस थ्री ईयर्स हो गया। तो सिमिलरली उनके मदर्स का एज क्या हो जाएगा, है ना, मदर्स का एज क्या हो जाएगा, मदर्स का एज कितना हो जाएगा, इसमें भी हम x plus twenty six plus three हो जाएगा, यानी कि ये x plus twenty nine years हो गया, ठीक है। अब देखो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन कह रहा है जो तीन साल बाद दोनों का एज का जो प्रोडक्ट है, तीन साल बाद दोनों के एज का जो प्रोडक्ट है, यानी कि ये तीन साल बाद रोहन का एज कितना है एक्स प्लस थ्री और रोहन की मम्मी का एज कितना है एक्स प्लस ट्वेंटी नाइन। तीन साल बाद दोनों का एज का प्रोडक्ट है तीन सौ साठ, ठीक है, थ्री सिक्सटी। यही था क्वेश्चन। अब इसको क्या करेंगे हम सॉल्व कर लेंगे, बस उसके बाद हमारा आंसर आ जाएगा। तो सॉल्व कैसे करेंगे, बस डिस्ट्रीब्यूशन प्रॉपर्टी से करेंगे, ठीक है। तो देखो ये x को एक बार इससे करेंगे तो x और x को करेंगे तो ये आ गया एक्स स्क्वायर, ठीक है। देखो एक बार इसको इससे किया, फिर इसको इससे करेंगे तो प्लस ट्वेंटी नाइन एक्स हो गया, मैं इसे डायरेक्ट कर रहा हूँ। फिर थ्री इंटू एक्स हो जाएगा, प्लस थ्री एक्स हो गया, और फिर थ्री इंटू ट्वेंटी नाइन आ जाएगा तो ये आ जाएगा आपका एटी सेवन, ठीक है, इक्वल टू थ्री सिक्सटी, ठीक है। सत्ताईस, ठीक है, तीन दो छः सात आठ, हाँ ठीक है ये। अब देखो अब हमें क्या करना है, इसको इधर शिफ्ट करना है। तो अभी क्या करना है, इसको इधर शिफ्ट कर देना है बस, तो ये आ जाएगा x square plus twenty nine x plus three x, sorry इन दोनों को तो ऐड कर देना चाहिए, हाँ चलो कोई नहीं अगले स्टेप में कर दूंगा मैं, प्लस एटी सेवन और minus three sixty equal zero हो गया, ठीक है। अब अगले स्टेप में क्या करना है मुझे, आ, ये एक्स स्क्वायर आ गया, ये एक्स और एक्स का टर्म है तो दोनों ऐड हो जाएगा, तो ये आ जाएगा प्लस थर्टी टू एक्स, दोनों को ऐड करेंगे तो थर्टी टू हो जाएगा। और ये देखो ये माइनस हो जाएगा क्योंकि एटी सेवन में से थ्री सिक्सटी को आप माइनस करोगे, ठीक है, तो छोटे में से बड़े को माइनस करते हैं तो आंसर माइनस में आता है, ठीक है। तो इसका माइनस आ जाएगा टू सेवेंटी थ्री, इन दोनों को माइनस करोगे तो टू सेवेंटी थ्री आ जाएगा इक्वल टू जीरो। तो ये हमारा आ गया द्विघात समीकरण के फॉर्म में है ना, तो ये सवाल यहाँ पर मेरा कंप्लीट हो गया, ठीक है। अब इसका मैं जो लास्ट पार्ट है वो भी बता देता हूँ। तो इसका जो लास्ट पार्ट है इसमें कह रहा था a train travels a distance of 480 kilometre. एक कोई ट्रेन है जो 480 किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करती है, ठीक है।
और यूनिफॉर्म स्पीड, यूनिफॉर्म स्पीड का मतलब होता है जो एक समान चाल से, मतलब उसका कभी ना तो समान चाल बढ़ता है, स्पीड बढ़ता है, ना तो कम जो होता है ना ज़्यादा होता है, ठीक है। तो कह रहा है if, if the speed had been 8 kilometre per hour less, जब उसका स्पीड 8 किलोमीटर पर आवर से कम हो जा रहा है, जैसे मान लो उसका 50 किलोमीटर का स्पीड है तो 8 किलोमीटर कम हो गया तो 42 किलोमीटर हो गया पर घंटे के स्पीड से चला रही है, ठीक है। Then it would have taken a 3 hours more, कह रहा है जब 8 किलोमीटर स्पीड उसका कम हो गया तो 3 घंटा ज्यादा लग गया, ठीक है, पहले के प-, फर्स्ट केस के अकॉर्डिंग, ठीक है। जाहिर सी बात है स्पीड कम होगा तो टाइम ज्यादा लगेगा, है ना। Hours more to cover the same distance, same distance है, ठीक है। वी नीड टू फाइंड, खैर ये तो हमें करनी नहीं है। देखो आगे देखो, तो मैं इसको सबसे पहले कैसे बनाऊंगा, सबसे पहले मैंने क्या करा, जो let the speed of train be x kilometre per hour, मैंने ट्रेन का जो स्पीड है वो एक्स किलोमीटर पर आवर मैंने लेट कर लिया, ठीक है। जो चीज फाइंड करने होते हैं उसी को हम लेट करते हैं, तो let the speed of train be x kilometre per hour. आगे क्या करना है हमें, देखो तो, अ, टाइम टेकन, आगे मैं एक स्टेटमेंट लिखूंगा, क्या, time taken to travel 480 kilometre, ठीक है। मतलब टाइम निकाल रहा हूं मैं, और टाइम का फॉर्मूला क्या होता है, आप, आपको इससे पहले भी आपने पढ़ा था, टाइम इक्वल होता है डिस्टेंस बाय स्पीड होता है, ठीक है। टाइम इक्वल होता है डिस्टेंस बाय स्पीड। ये केस 1 का है, ठीक है। केस 1 में जो है, जो ट्रेन है वो 480 किलोमीटर ट्रेवल करती है, ठीक है। तो इसका टी का फॉर्मूला टाइम इक्वल कितना हो जाएगा, देखो डिस्टेंस हो गया 480 किलोमीटर, और इसका स्पीड हमने क्या मान रखा है, इसका स्पीड जो है वो एक्स किलोमीटर पर आवर है, ठीक है। तो ये इसको आप इक्वेशन फर्स्ट लेट कर लो। अब देखो केस 2 में क्या हो जाएगा, केस 2 में है, इसमें है राजा कह रहा है in second condition speed of train, देखो स्पीड ऑफ ट्रेन क्या हो जाएगा, स्पीड ऑफ ट्रेन हो जाएगा x by eight kilometre per hour. क्यों हो जाएगा, क्योंकि इसमें कह रहा है जो अगर उसके यूनिफॉर्म स्पीड में 8 किलोमीटर पर आवर लेस हो जाएगा, तो अगर x है तो 8 किलोमीटर कम करेंगे तो x minus 8 kilometre per hour हो गया। इजी है, बस स्टेप बाय स्टेप आप सवाल को रीड करो और करो, इजीली समझ में आया। तो कह रहा है then it would have taken 3 hours more to cover the same distance, मतलब इसमें भी डिस्टेंस क्या है 480 किलोमीटर ही है। तो इसका, इसका, अ, मतलब इसमें आप ए-, एक स्टेटमेंट लिख लो, अ, इट इज ऑल्सो, चलो मैं लिख देता हूँ थोड़ा, मतलब इस तरीके से आप सवाल में एग्जाम में भी करना होता है आपको। अ, मैंने लिख दिया यहाँ पर क्या है, अ, इट, हाँ चलो लिख दो, it, it is also given that, it is also given that the train will take Three hours to cover the same distance. मतलब मैंने ये लिखा, ये सवाल में दिया हुआ है जो सेम डिस्टेंस को कवर करने में तीन घंटा ज़्यादा लग रहा है, बस यही चीज मैंने लिखा है, है ना। तो अब सो देयरफॉर क्या हो जाएगा, time taken to travel 480 kilometre. तो टी से फिर, फिर निकालूंगा मैं टाइम इसका। तो देखो टी इक्वल नहीं होगा, देखो मैं आपको बताता हूँ, पहले लिख देता हूँ मैं टाइम इक्वल, टाइम इक्वल हो जाएगा 480 डिस्टेंस है, डिस्टेंस बाय स्पीड क्या है इसका, एक्स माइनस एट है ना। लेकिन इस स्पीड को कवर करने के टाइम कितना लगा है, थ्री आवर्स मोर लगा है। तो जो पहले का टाइम था टी था, इसमें तीन घंटा ज़्यादा लग गया, तो थ्री प्लस टी हो जाएगा, इक्वेशन टू कर दो। अब देखो यहाँ पर टी का जो वैल्यू है four, four eighty by x, इसको मैं पुट कर दूंगा यहाँ पर टी के वैल्यू में, ठीक है। तो हमारा एक्सप्रेशन आ जाएगा, ठीक है। तो मैं क्या कर, put equation first in equation two, ठीक है। इक्वेशन फर्स्ट जो टी का वैल्यू हमारा आया हुआ था, इस टी के वैल्यू को मैं इक्वेशन टू में पुट कर रहा हूँ, यहाँ पर पुट कर देता हूँ, ठीक है। तो हमारा फिर एक्सप्रेशन आ जाएगा। तो, टी, ये कितना, टी की जगह पर मैं पुट, क्या पुट करूंगा, टी की जगह पर मैं पुट करूंगा फोर एटी बाय एक्स। तो यहाँ पर four eighty by x plus three है यहाँ पर equal to four eighty by x minus eight, ठीक है। अब इसे एक्सप्रेशन को हम सॉल्व कर लेंगे, सॉल्व करने के बाद फिर हमारा क्वाड्रेटिक इक्वेशन के फॉर्म में आ जाएगा। तो मैं क्या करूंगा, ये वेरिएबल दोनों एक साथ है, तो इन दोनों को मैं एक साथ शिफ्ट कर दूंगा, ठीक है। इसको इधर शिफ्ट कर देता हूं, ठीक है। तो ये आ जाएगा कितना, four eighty by x, sorry मैं इसको अगले पेज पे बताता हूँ आपको। तो ये एक्सप्रेशन था, यही था। इसको मैं क्या करता हूँ, ये जो वेरिएबल वाला टर्म है इसको एक साथ रखता हूँ, तो मैं थ्री इधर ही रहने देता हूँ, इक्वल टू आ जाएगा four eighty by x minus eight और माइनस आ जाएगा फोर एटी बाय एक्स, ठीक है। ये वाला टर्म को मैंने इधर शिफ्ट कर दिया। अब क्या करेंगे हम, इन दोनों का एलसीएम ले लो, तो एलसीएम लूंगा तो एक्स माइनस एट आ जाएगा, x into x minus eight आ जाएगा। अब हम क्या करते हैं, इन दोनों को डिवाइड करते हैं, डिवाइड करेंगे तो ये वन होगा और ये वन फोर एटी में एक्स से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो फोर एटी एक्स हो गया, माइनस हो जाएगा आपका। फिर इसके साथ भी वही करेंगे, तो यहाँ पर एक्स और एक्स कैंसिल हो गया, तो इसमें ब्रैकेट आ जाएगा फोर एटी और फोर एटी और ये एक्स माइनस एट से क्या हो जाएगा, ये मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। ये एलसीएम वाला पार्ट है, ये आपको आता होगा, इधर थ्री है, इधर थ्री है, ठीक है। अब इसको क्या करो आप, सॉल्व कर लो, तो ये आ जाएगा एक्स, एक्स माइनस एट, ऊपर सॉल्व कर लो पहले फोर एटी एक्स माइनस, देखो पहले ये ब्रैकेट में रहने दो और पहले अंदर का सॉल्व करो, तो ये फोर एटी एक्स हो जाएगा, फोर एटी एक्स को एक्स से करेंगे, उसके बाद फिर फोर एटी को एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा आपका कितना, ज़ीरो और उसके बाद फोर और थ्री एट, ठीक है, थ्री एट फोर जीरो आ गया, थ्री एट फोर जीरो आ गया। इसको अगर हमने सॉल्व किया तो अभी आगे क्या करूँगा, इधर थ्री रहने दो, उसके बाद देखो ये फोर एटी एक्स, फिर अब इसका ब्रैकेट हटाना है हमें, तो माइनस फोर एटी एक्स हो जाएगा और माइनस माइनस आ जाएगा plus three eight four zero, ठीक है, बाय में अब इसको सॉल्व कर लो तो ये आ गया एक्स स्क्वायर और माइनस एट एक्स। एक्स से एक बार इसको करा, एक बार इसको करा, जैसे हम करते हैं वही वाला मेथड है। अब देखो गाइस यहाँ पर क्या होगा, इन ये दोनों कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर ये और ये कैंसिल हो गया, तो बचा क्या है थ्री इक्वल, या तो कैंसिल हो गया तो बचा three eight four zero by में x square minus eight x बचा। इसके नीचे वन कर दो, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो। अगर आप इसे क्रॉस मल्टीप्लाई करते हो तो ये जो है x square minus eight x, इसको थ्री से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये आ जाएगा कितना three into x square minus eight x equal to three eight four zero, ठीक है। तो आप इसको ये यहाँ पर कैंसिल हो जाएगा, तो मैं इसको क्या कर देता हूँ, यहाँ पर x square minus eight x equal to three eight four zero by में थ्री, क्योंकि ये इधर शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। अब इसे आप कैंसिल कर सकते हो, इसे आप डिवाइड कर देना, ठीक है। ये डिवाइड कर दोगे तो क्या हो जाएगा, ये थ्री वन जा थ्री, देखो थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा एट, सॉरी थ्री टू जा सिक्स, टू कैरी करा तो थ्री एट जा ट्वेंटी फोर और जीरो बचा, तो यानी कि ट्वेल्व एट जीरो। यहाँ पर बचा x square minus eight x equal to one two eight zero, ये बचा। अब इसको मैं इधर शिफ्ट करूंगा तभी तो इक्वल में जीरो आएगा। ये मैं क्या कर देता हूँ, x square minus eight x minus twelve eight zero equal to zero, ठीक है। ये आ गया हमारा फाइनल एक्सप्रेशन, ठीक है। तो I hope आपको ये चारों पार्ट्स इजीली समझ में आएगा। बहुत ही इजी क्वेश्चन है गाइज, बस इसमें वर्ड्स की थोड़ी सी प्रॉब्लम है। अगर आपको वर्ड्स समझ में आ गया, सवाल समझ में आ गया, तो आप एक्सप्रेशन बस बना लोगे, ठीक है। और प्रैक्टिस के लिए आप जो भी एक्सप्रेशन आया उसको आप कोई भी मेथड से सॉल्व कर लो, एक्स की दो वैल्यूज निकलेगी जो आपको निकालना है, ठीक है। तो I hope आपको सारे के सारे, अ, सवाल आपको ईजिली समझ में आ, आ गया होगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ।